हरिओम दोस्तों, बहुत समय पहले एक अलौकिक घटना घटी। इस ब्रह्मांड के एक छोटे से हिस्से में एक आकाश गंगा का जन्म हुआ, जिसमें कुछ ग्रह एक तारे का चक्कर लगा रहे थे, जिसे हम आज सूर्य कहते हैं। उस आकाश गंगा में एक ग्रह ऐसा था जिसमें जीवन पनपने लायक परिस्थितियां थी। जैसे आज पुरातत्व विज्ञानी पुराने जीवों के अवशेष ढूंढते हैं, जिससे हमें पता चला है कि उस समय यहाँ पर भीमकाय प्राणी रहते थे। फिर पता नहीं कैसे वो सब नष्ट हो गए। और फिर एक दूसरी अलौकिक घटना घटी, क्योंकि भीमकाय शिकारी वहां नहीं थे तो छोटे प्राणियों में तेजी से विकास होने लगा। वो अपनी बुद्धि और माहौल के हिसाब से विकसित होते चले गए। उनका विकास बहुत तेजी से हुआ। अब एक बात मुझे बहुत अजीब लगी कि जैसे उन पुराने जीवों के विकसित रूप, या हम बोल सकते हैं कि छोटे रूप, आज भी इस धरती पर हैं। तो क्या मैं ये समझूं कि इंसान उस समय भी वहां पर था जब वो भीमकाय प्राणी इस धरती पर घुमा करते थे, या इंसान उन भीमकाय प्राणियों के समय में भी वहां पर मौजूद था, या हम कोई एलियन प्रजातियां हैं जिन्होंने डायनासोर्स को खत्म किया, फिर यहाँ बाकी जानवरों के साथ रहने लगे। अब ऐसा मैंने क्यों कहा, क्योंकि इंसानी शरीर की रचना बंदरों की तरह है और बंदर तो कई तरह के होते हैं। अब ये बात समझ नहीं आती कि या तो इंसान एलियन है या बंदर, क्योंकि बंदर आज भी अपनी विकसित प्रजाति के साथ इस धरती पर रह रहे हैं, पर बाकी जानवर नहीं। मतलब उनकी विकसित प्रजातियां कहाँ हैं? इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, प्लीज कमेंट कीजिएगा। जब हम इंसान विकसित हो रहे थे, हम समूह बनाने लगे, क्योंकि हम समूह में रह के ही अपना बचाव भी कर सकते थे और साथ ही साथ विकास भी कर सकते थे। उसके बाद हमने बातचीत करने के लिए भाषा का आविष्कार किया ताकि हम एक दूसरे को समझ सकें। बाद में हमने अपने दिमाग का इस्तेमाल करके अपनी ज़रूरत के हिसाब से बाकी चीज़ों का भी आविष्कार किया। पहले हम कच्चा भोजन खाते थे, फिर हमने आग में पकाकर खाना शुरू किया, घर बनाना शुरू किया। बाकी जिस चीज़ की हमें जब ज़रूरत पड़ती गई हम उसका आविष्कार करते गए। हम और प्रकृति एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते थे। शुरू शुरू में हमने प्रकृति का सम्मान किया और प्रकृति ने भी हमको बहुत कुछ दिया, पर बाद में हमारी जनसंख्या बढ़ने लगी, हमारी ज़रूरतें बढ़ने लगी, इसलिए हमने प्राकृतिक संसाधनों का दुरुपयोग करना शुरू कर दिया, क्योंकि हम में लालच भर गया था। हमने प्रकृति को प्रदूषित करना शुरू कर दिया और आज तक हम यही कर रहे हैं। पर हैरानी तो इस बात की होती है कि उस समय से लेकर आज तक कई सभ्यताएं आई और गई। कैसे गई ये आज तक कोई नहीं जानता। खुदाइयों में हमें पुरानी सभ्यताओं से जुड़ी कई चीजें मिली हैं, जिससे हमें पता चला कि वो सब भी बहुत विकसित थे और वो जानते थे कि प्रकृति ही जीवन है। पर क्या करें, हम बहुत लालची है ना। लालच की वजह से इतनी बड़ी बड़ी सभ्यताओं का आज नामो निशान तक नहीं। आखिर में यही कहूंगा कि अगर हम एलियंस नहीं हैं और हमने डायनासोर्स को नहीं खत्म किया तो इसका मतलब यही है कि प्रकृति ने ये किया। और अगर प्रकृति इतने बड़े बड़े जीवों का अंत कर सकती है तो हम इंसान क्या चीज हैं, और प्रकृति खुद को अपने आप ठीक कर लेती है।
इसका मतलब है कि हम हो या ना हो, ये धरती वैसे ही चलती रहेगी। आखिर में मैं यही कहना चाहूँगा कि प्लीज़ इन प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण करें और इसे प्रदूषण से बचाएं। अगर हम आगे आने वाली पीढ़ियों को बचाना चाहते हैं तो हमें प्रकृति का संरक्षण करना ही पड़ेगा, इसे प्रदूषण से बचाना ही पड़ेगा। कहानी बहुत लंबी है, इसे एक वीडियो में मैं नहीं समझा सकता। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें और आगे की पार्ट भी मैं जल्दी लाऊंगा। धन्यवाद। हरिओम।